What's up everybody, this is Afros back again with a new video So, आज की वीडियो माँ बात करने वाले हैं Aprilia 160 के बारे में जो की अभी लॉंच हुआ है और यह काफी डिफरेंट है अपने earlier version और जो existing version था इसका version 150SR So, अब Aprilia ने confirm किया है कि वो अपने previous version को discontinue करेंगे मेंस अब जो आने वाले है 160 ही आईगी मारकेट में और काफी कुछ चेंजेश हैं इसके engine में So, अगर आप बात करें इसके engine के बारे में तो आपको यहां मिलेगा BS6 compliant engine जो की आपके smoke emission को काफी हद तक control करेगा अगर आप बात करें इसके engine displacement की तो पहले आपको मिल रहा था Aprilia 150 SR में 154 CC का engine displacement और यहां मिल रहा है आपको 160 CC का engine displacement तो जैसा कि आपको CC में भी 6 CC का फर्ग नज़र आ रहा है वैसी आपको mileage and performance में भी काफी improvement नज़र आएगा अगर इस scooter के बारे में बात करें तो पहले आपको carbureated engine मिल रहा था Aprilia 150 में और यहां आपको मिलेगा fuel injector जो की इसके smoothness and mileage performance को काफी improve and enhance करने वाली है तो चलिए बात करते हैं इसके power and performance के बारे में power 10.8 PHP की अगर वहीं आप torque के बात करें तो torque मिलने वाला आपको 10.11 Nm का आपको मिलेगा इसमें tire जो की 120 x 70 section का tire होगा front का and rear में भी आपको वही tire मिल रहा है 120 x 70 section का वहीं आपको rear में मिलेगा 140 mm का drum brake आपको rear में मिलेगा 140 mm का drum brake and आपको front में मिल रहा है ABS disc brake जो की आपके control को काफी smooth और अच्छा रखने वाला है अगर आप ABS की बात करें so 150 CC के उपर जितने भी अपरेलिया में आ रहा है 150 हो या 160 हो दोनों में ABS ही था अगर आप बात करें इसके alloy wheel की वह 40 inch का alloy wheel मिलेगा आपको इसमे and headlight में आपको halogen DRL lights मिलेगी अगर आप वहीं इसके price के बारे में बात करें तो इसका एक showroom price है जो कि पूने का बतारों मैं यह 1,3,360 रूपीज का था यह on road आते आते somewhere around 1,30,000 का हो जाएगा अगर आप fuel tank की बात करें तो आपको यहां मिलता है 6.5 liter का fuel tank जैसे कि आपको पुराने वाले मिल रहा था अगर आप इसका smart connect version लेंगे तो इसमें आपको about 4,000 रूपीज एक्स्ट्रा पे करना होगा जिसमें आपको feature मिलेगा call alert, message push और GPS navigation राइट अगर आपको smart connect चाहिए तो 4,000 रूपीज एक्स्ट्रा समझ लिए इसमें अगर आप mileage की बात करें तो आपको मिलेगा 42-45 km per liter का यहां पे average and front में मिलेगा आपको telescopic suspension and rear में मिल रहा है आपको spring suspension आपको इसके dashboard पर speedometer की बात करें तो speedometer पर आपको एक fuel indicator मिलेगा ABS indication मिलेगा and analog speedometer है दो side में आपको digital so further आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को like कर दे और चैनल को जब सब्सक्राइब कर लेजिए so that next time जब मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले notification मिले और आप मेरे वीडियो को बिलकुल भी miss ना करें so guys stay tuned and see you in the next video